हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर एक नए वीडियो में। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए टोटली सीपी सेगुन हुड से बना हुआ एक फर्नीचर डिज़ाइन। सो इसको आप Bed भी बोल सकते हो एंड sofa भी बोल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही सुंदर एंड बहुत ही कम जगह के ऊपर एक सुंदर सी furniture design. So sofa and bed दोनों तरफ से आप यूज़ कर सकते हो इसको। सो इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप कर दोगे तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। सो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखना, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो रेगुलरली आपके लिए लाता हूँ। सो दोस्तों देखते रहो, ये एक बहुत ही सुंदर sofa एंड Bed की तरह आप यूज़ कर सकते हो इसको। टोटली सी पी सेगुन हुड से बना हुआ है। तो इसका जो साइज़ है ये फोर फीट का है एंड चौड़ाई में साढ़े तीन फीट एंड हाइट में सिक्स फीट है चौड़ाई में। सो दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो दो पल्ला है सामने एंड पीछे दो पल्ला है, टोटली चार पल्ला है। एंड इसके जो अंदर बॉक्स सिस्टम किया हुआ है, जो आप इसके अंदर बहुत कुछ रख सकते हो बहुत ही सुंदर से। जी हाँ दोस्तों, ये आपके बहुत ही कम जगह के ऊपर एक बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। तो इस तरीके से आप इसको Bed की तरह यूज़ कर सकते हो एंड कभी आपका sofa की तरह मन चाहे तो इसको sofa की तरह ही यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये हैंडल जो आप दिख रहे हो ये बिल्कुल फोल्डिंग है, इसको आप खोल के भी रख सकते हो एंड लगा भी सकते हो sofa की तरह। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही सुंदर कम जगह के ऊपर आपका फ़ायदेमंद एक फर्नीचर। सो इस फर्नीचर के बारे में आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो इस वीडियो पर कमेंट कर दीजिए एंड इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, एंड आप शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। एंड आप दिख, दिख, दिख रहे हो कि ये जो ऊपर की तरह जो बोर्ड है इसको आप खोल के भी अंदर आप सामान रख सकते हो बहुत ही इजी तरीके से। तो जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही सुंदर एंड टोटली सी पी सेगुन हुड से बना हुआ है। ये बहुत दिन तक गारंटी के साथ बना हुआ है। ये आप बिल्कुल फ्री फ्री यूज़ कर सकते हो, कुछ भी परेशानी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सिंपली। एंड इसको ये अभी पॉलिश नहीं हुआ, क्योंकि पॉलिश होने से जो हुड का जो भेंट्स होता है वो चुभ जाता है, इसलिए पॉलिश करने से पहले हमने इसको सूट किया। सो बहुत ही सुंदर एंड बहुत ही फ़ायदेमंद एक फर्नीचर डिज़ाइन आप sofa एंड Bed. सो इस साइड की तरफ से आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का दिखेगा। अभी जो है हैंडल नहीं लगा है, सो फोल्डिंग सिस्टम का हैंडल है, जब चाहे आप लगा सकते हो, खोल भी सकते हो। एंड सर के साइड पे जो दो पल्ला है एंड इसको आप देख सकते हो बहुत ही सुंदर, आप इसके अंदर बहुत कुछ रख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, सो दोस्तों इस वीडियो को कैसी लगी जरूर कमेंट करना एंड शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। सो चलते हैं इस वीडियो में नेक्स्ट।